श्री सद्गुरु महाराज की जय। प्रातः स्मरणीय अनंत श्री विभूषित परमाराध्य संत सद्गुरु महर्षि मेँहीँ परमहंस जी महाराज का प्रवचन स्वराज्य में सुराज। बंदो गुरु पद कंज कृपा सिंधु नर रूप हरि, महामोहतम पुंज जासु वचन रवि कर निकर। धर्मानुरागिणी प्यारी जनता, अभी हम लोग बहुत अंदेशे चिंता में नहीं हैं। कुछ मास पूर्व हम लोगों को बहुत चिंता हुई थी, क्योंकि सुना था कि चीनियों ने चढ़ाई की है और वे बढ़े आ रहे हैं। आज उतनी चिंता नहीं है। चीनिया आता, हम पर हुकूमत करता, हमारा नुकसान करता। हम लोगों को चिंता हुई कि हम लोग नुकसान में न पड़ें। जहाँ तक हमारी हद में वह आ गया है, हटा दें, उसको अपनी हद में पहुँचा दें। जब कोई दूसरे पर चढ़ाई करता है तो वह उसकी संपत्ति लूटने, उसको बेइज्जत करने और उस पर अपनी प्रभुता लादने आता है। इसीलिए तन मन और धन से देश की सहायता कर उसको हटाना चाहिए। अभी आप पर किसी का दबाव नहीं है, कोई आप पर हुकूमत नहीं करता। अपनी सभा के द्वारा देश की शासन संभाल होती है। एक ओर तो यह है और दूसरी ओर है कि हम अपने राज्य में रहकर भी अशांत रहते हैं। क्यों? देश के निकट के लोग व कुछ देश के लोग भी चोरी डकैती करते हैं, हमको लूटते हैं, तो हम अशांत हैं। आप अपने अंदर सोचिए। सत्संग में आप जाते हैं, सदग्रंथों का पाठ आप सुनते हैं, वहाँ होता है कि तुम्हारे अंदर क्रोध आवे तो क्रोध ना करो, काम का विकार आवे तो वैसा मत करो कि परलोक और इहलोक बिगड़ जाए। कभी लोभ होता है, कभी मोह होता है। हम सत को असत और असत को सत समझकर चलते हैं, जिससे बहुत नुकसान होता है। दूसरे देश के लोगों को हटाओ और अपने देश के लोगों को भी जो हमको लूटते हैं उनको हटाने और संभालने कहते हैं। लेकिन हमारे अंदर में जो काम, क्रोध, लोभ, मोह होता है, इन विकारों द्वारा हमारा आध्यात्मिक ज्ञान मटियामेट हो जाता है। विदेशी और दूसरे जब कोई हमको लूटते हैं तो हम उसको मारते, पछाड़ते और भगाते हैं, किंतु अपने अंदर में जो ये विकार हैं उनको क्या करो। आज के युग में जितने शस्त्रास्त्र निकले हैं उन विकारों को मारने में सफल नहीं है। काम, क्रोध, लोभ और मोह सेनापति और दंभ, कपट, पाखंड योद्धा हैं। ये बाहरी दुश्मनों से भी अधिक तबाह हमको करते हैं। हम इनसे बचें और बचकर जानें कि इससे सुख होता है वह दुख। साधु संतों ने जो इसे जाना, इसे दूर किया और कहा कि थाके ऊँ सब करी करम गोसाई, सुखी न भये ऊँ अवही की नाई। सोचने की बात है कि हर एक प्रेमी, सत्संगी, ज्ञानवान विचारिए कि आपके हृदय में काम, क्रोध, लोभ आदि नहीं उत्पन्न हो तो आपका हृदय कितना शांत रहेगा। इतनी शांति जितनी कि हम चाहते हैं, यह कैसे हो? ये हमको होते क्यों हैं? संसार में रहने से ऐसा होता ही है। फिर प्रश्न होता है कि हम संसार में क्यों रहते हैं? संसार में इसलिए रहते हैं कि हम शरीर में रहते हैं। शरीर में नहीं रहें तो संसार में भी नहीं रहें। जब वे जीव सृष्टि में हैं तब से हम शरीर में हैं। कभी उद्भिज, कभी उष्मज, कभी अंडज, कभी पिंडज बनकर कितनी बार हम आए गए और इनके कितने संस्कार परे ठिकाना नहीं। इनके संस्कार प्रेरित करके हमसे अकर्तव्य और पाप कराकर मायाधीन बनाए रखते हैं। लोग कहते हैं कि आप मनुष्य हैं, आपको ज्ञान होना चाहिए। कहते हैं कि कहते तो ठीक हो, लेकिन मौका आता है ज्ञान भूल जाते हैं, अज्ञानता आ जाती है और जो नहीं करने का वह भी कर बैठते हैं। माया की सेना हमसे हटती नहीं है। तब ऐसा होता है कि कोई ऐसा ज़बरदस्त सहारा मिलता जिसके द्वारा इन दुष्टों को भगाया जाता। यह माया किसकी है? यह माया ईश्वर की है, उसके अधीन है। उसके अधीन में इस तरह है कि उसके जरा सा इशारा पर जैसा वे कराना चाहते हैं माया से कराते हैं। संतों ने कहा कि उस ईश्वर की शरण लो, उसका आश्रय ग्रहण करो। जो ईश्वर का भजन करता है वह ईश्वर के शरण में है।
मैंने मनिहारी में एक स्थान बना रखा है। अब से बहुत वर्ष पूर्व वहाँ के एक आदमी पर मुकदमा हुआ था, उसको सजा हो गई। उसने कहा, मैं अपने को समर्पण करने जा रहा हूँ। उसके मन में था कि छूट जाऊँ, लेकिन गया समर्पण करने। अलेक्जेंडर the great की कथा मैंने पढ़ी थी। सिकंदर ने एक बड़े नामी डाकू को पकड़ा था। उसने उस डाकू से पूछा, तुम लोगों को क्यों लूटते हो, सताते हो? डाकू ने कहा, मेरे शरीर को तुमने बांधा है, मेरे मन को नहीं। तुम बड़ा डाकू हो और मैं छोटा डाकू हूँ। सिकंदर ने डाकू के शरीर को बांधा था, उसके मन को नहीं। ईश्वर पर अपने को समर्पण करता हूँ, केवल कहने से नहीं होता है। लाठी की तरह दंडवत प्रणाम शरीर के गिर जाने से शरीर ही गिरता है, मन शरण में नहीं जाता। मन भाग भाग कर स्वतंत्र रूप से काम करने लगता है। जैसे शरीर को किसी की शरण में ले जाते हैं, उसी तरह मन को भी किसी की शरण में ले जाना चाहिए, जो माया के दबाव में से बचा सके। ईश्वर की शरण लो, शरीर को गिरा देने से सरेंडर नहीं होता। माया का दबाव से बचने का यही उपाय है। इस प्रवचन का अगला भाग अगले प्रवचन पाठ में। श्री सद्गुरु महाराज की जय।